अस्सलाम वालेकुम all of you, hope you all are doing very well. और आज हम आए हैं हाईवे पे Shaheen Shinwari Restaurant, और ये आप देख सकते हैं बाहर से इसका view. This is the entrance, और बाहर भी इनकी पार्किंग है और अंदर भी इनकी पार्किंग है। तो आप देख सकते हैं इस तरफ सारी ये कार पार्किंग है। ये इनका सिटिंग एरिया है, हट टाइप्स बने हुए हैं इंडोर, और ये इनका आउटडोर जो है वो सिटिंग एरिया है। बैक साइड पे इनका जो है वो प्ले एरिया है सारा फॉर किड्स, जहाँ पे झूले वगैरह इस तरह की सारी चीज़ें हैं। और ये सारा इनका आउटडोर सिटिंग एरिया है जहाँ पे वही ट्रेडिशनल तख़्त और गांव तकिए वगैरह रखे हुए हैं। तो आप इंडोर डाइनिंग भी कर सकते हैं इन हट्स, और आउटडोर डाइनिंग भी कर सकते हैं। और एक बिस्मिल्लाह पान शॉप भी है यहाँ पे, वहाँ से आप पान भी ख़रीद सकते हैं। और ये जो आपको बीच में एक वॉल सी नज़र आ रही है इस प्ले एरिया, और ये जो बिस्मिल्लाह पान शॉप है इसके राइट साइड पे एक वॉल सी है जो आपको नज़र आ रही है। तो वॉल की दूसरी साइड पे जो सिटिंग एरिया है वो सिर्फ मेल्स के लिए है, और इस वॉल की लेफ़्ट साइड पे जो सिटिंग एरिया है वो फैमिली के लिए है, और इस वॉल की राइट साइड पे जो सिटिंग एरिया है वो मेल्स के लिए। उसके अलावा आप यहाँ पे देख सकते हैं कार्स भी खड़ी हुई हैं, तो ये इनकी कंपाउंड के अंदर भी है कार पार्किंग और मेन रोड पे भी है। And this is the food we ordered, और फूड इनका जो है वो बहुत डिलीशियस था। और ये इनका सारा menu है। अच्छा, ये जो menu है इसमें जितने भी रेट्स हैं वही आपको पे करने होंगे, क्योंकि ये रेट्स जो हैं वो all the taxes are included in these rates. इसमें आपको एडिशनल जो इन the end वो सेवनटीन परसेंट टैक्स लगा देते हैं कुछ रेस्टोरेंट्स, तो वो वाला यहाँ पे सीन नहीं है। बाकी अगर हम एनवायरनमेंट की बात करें तो बहुत ही बेस्ट एनवायरनमेंट है, क्योंकि आपके पास दोनों ऑप्शंस हैं। आप इंडोर डाइनिंग भी कर सकते हैं, आप आउटडोर डाइनिंग भी कर सकते हैं, और प्राइवेसी का भी कोई इशू नहीं है। और मेल का सिटिंग एरिया अलग है, फैमिली का सिटिंग एरिया अलग है, और जो इंडोर इन्होंने हट टाइप्स बनाए हुए हैं वहाँ पे वो ट्रेडिशनल आप नीचे बैठ के आराम से खाना खाइए, और वहाँ पे फ़ैन भी लगा हुआ है, तो बड़ा ही अच्छा एनवायरनमेंट है। अगर हम फूड की बात करें तो अब तक जितने भी रेस्टोरेंट्स हैं हाईवे पे जिनका मैंने खाना खाया है उनमें से बेस्ट जो है वो मुझे यही लगा। तो टेस्ट के लिए तो मैं आप जो है वो इनको दूंगी टेन आउट ऑफ टेन, क्योंकि इनका जो ड्रिंक था उसमें भी एक स्पेशल टाइप का मसाला डला हुआ था जो नॉर्मल और जगह पे जो ड्रिंक्स होते हैं उनमें नहीं होता।
और उसके अलावा हम पहले भी यहाँ पे चाइनीज़ ट्राई कर चुके हैं, वो भी इनका बहुत ही डिलीशियस था। और इस दफ़ा हमने इनका अफ़गानी काबुली पुलाव जो है वो ट्राई किया था, तो उसमें भी राइस की क्वालिटी भी बहुत अच्छी थी। जो रेट्स थे उसके हिसाब से मीट, राइस और जो उसमें कैरेट्स और सारी किशमिश वगैरह डली हुई होती है, उनकी क्वालिटी भी अच्छी थी और क्वांटिटी भी अच्छी थी। सो आप लोग ज़रूर यहाँ का विज़िट करें। Thank you so much. अल्लाह हाफ़िज़।